चैनल में स्वागत है आपका। आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे Calculation of Standard Deviation And Coefficient Of Standard Deviation By Descrete Series। Means हम डिस्क्रीट सीरीज से स्टैंडर्ड डेविएशन और कोएफिशिएंट ऑफ स्टैंडर्ड डेविएशन कैसे निकाल सकते हैं, आज हम इस वीडियो में जान लेंगे। तो ज़्यादा देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे ये एक क्वेश्चन दे रखा है, इसमें x और f की वैल्यू दे रखी है। जो x है वो तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ है। जो f मीन्स उनकी फ्रीक्वेंसी दे रखी है वो सात, आठ, दस, बारह, चार, तीन और दो है। तो इससे हम स्टैंडर्ड डेविएशन और कोएफिशिएंट ऑफ स्टैंडर्ड डेविएशन कैसे निकाल सकते हैं, तो इसके लिए एक फॉर्मूला है और वो फॉर्मूला है सिग्मा इक्वल टू सबका अंडर रूट समीशन एफ और ब्रैकेट में x minus x bar whole square upon n. तो इस फॉर्मूले से हम स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल सकते हैं। तो हम जान लेते हैं कैसे निकालेंगे। तो सबसे पहले तो हमें एक्स बार निकालना होगा। एक्स बार का मतलब है हमें मीन निकालना होगा और डिस्क्रीट सीरीज से मीन को कैसे निकालते हैं उसके लिए एक अलग फॉर्मूला है और वो फॉर्मूला है X bar equal to summation F X upon summation F. तो इस फॉर्मूले से हम मीन को निकाल सकते हैं। पहले हमें एफ और एक्स निकालना होगा और, और वो कैसे निकालेंगे, हम एफ को एक्स से गुणा करा देंगे, मीन्स मल्टीप्लाई करा देंगे। तो निकाल लेते हैं हम, तीन को सात से गुणा कराएंगे तो ये हमारे पास आएगा ट्वेंटी वन, चार को आठ से गुणा कराएंगे तो ये हमारे पास आएगा थर्टी टू, पाँच को दस से गुणा कराएंगे तो ये हमारे पास आएगा पचास, छः को बारह से गुणा कराएंगे तो ये हमारे पास आएगा सेवेंटी टू, सात को चार से मल्टीप्लाई कराएंगे तो ये हमारे पास आएगा ट्वेंटी एट, आठ को तीन से मल्टीप्लाई कराएंगे तो ये हमारे पास आएगा ट्वेंटी फोर, नौ को दो से मल्टीप्लाई कराएंगे तो ये हमारे पास आएगा एटीन। तो सबसे पहले हम मीन निकाल लेते हैं। तो समीशन एफ एक्स करना है हमें। समीशन एफ एक्स का मतलब है कि एफ एक्स जो हमें दे रखा है इसका टोटल करना है और इन सबको जोड़ने पे हमारे पास जो आएगा वो आएगा दो सौ पैंतालीस। और हमें समीशन एफ भी चाहिए। तो समीशन एफ कैसे निकालेंगे हम, जो हमारे पास एफ दे रखा है उसका टोटल कर देंगे। तो टोटल करने के बाद हमारे पास ये आएगा फोर्टी सिक्स। तो अब हम मीन निकाल लेते हैं। समीशन एफ एक्स की वैल्यू कितनी है दो सौ पैंतालीस अपॉन समीशन एफ कितना आया हमारे पास फोर्टी सिक्स। तो इसको सोल्व करने के बाद हमारे पास जो आंसर आएगा वो है 5.32। और अब हमें स्टैंडर्ड डेविएशन निकालनी है, तो उसके लिए हमें x माइनस एक्स बार निकालना होगा और फिर हमें उसका स्क्वायर निकालना होगा। स्क्वायर निकालने के बाद f से मल्टीप्लाई कराना होगा। तो देख लेते हैं हम। तो अब हम निकालेंगे x माइनस एक्स बार। तो जो हमारे पास x बार आया है वो है 5.32। तो 5.32 में से हम x को घटाएंगे, मीन्स 3 में से 5.2 घटाएंगे तो ये हमारे पास आएगा माइनस थ्री पॉइंट थ्री टू। और 4 में से 5.32 घटाएंगे तो ये हमारे पास आएगा माइनस वन पॉइंट थ्री टू। और 5 में से 5.32 घटाएंगे तो ये हमारे पास आएगा माइनस ज़ीरो पॉइंट थ्री टू। और 6 में से 5.32 घटाएंगे तो ये हमारे पास आएगा ज़ीरो पॉइंट सिक्स एट। और 7 में से 5.32 घटाएंगे तो वो हमारे पास आएगा वन पॉइंट सिक्स एट। 8 में से 5.32 घटाएंगे तो ये हमारे पास आएगा 2.68। और 9 में से 5.32 घटाएंगे तो ये हमारे पास आएगा 3.68। तो अब हमें इसका स्क्वायर भी करना है, तो स्क्वायर करेंगे हम इसका। तो माइनस दो पॉइंट थ्री टू का स्क्वायर करेंगे तो ये हमारे पास आएगा five point three eight minus one point three two का स्क्वायर करेंगे तो ये हमारे पास आएगा one point seven four minus zero point three two का स्क्वायर करेंगे तो ये हमारे पास आएगा zero point one zero, zero point six eight का स्क्वायर करेंगे तो ये हमारे पास आएगा ज़ीरो पॉइंट फोर सिक्स और वन पॉइंट सिक्स एट का स्क्वायर करेंगे तो ये हमारे पास आएगा two point eight two, two point six eight का स्क्वायर करेंगे तो ये हमारे पास आएगा seven point one eight, three point six eight का स्क्वायर करेंगे तो ये हमारे पास आएगा थर्टीन पॉइंट फाइव फोर। तो इससे भी हमारी स्टैंडर्ड डेविएशन नहीं निकलेगी। अब हमें फॉर्मूले को देखना होगा और फॉर्मूला क्या है, समेशन एफ और उसके साथ मल्टीप्लाई हो रही है एक्स माइनस एक्स बार का होल स्क्वायर। तो हमें एफ को एक्स माइनस एक्स बार के होल स्क्वायर से मल्टीप्लाई करानी होगी, तो वो भी हम करा देते हैं। तो वो हम कैसे कराएंगे, जो हमारे पास एक्स माइनस एक्स बार का स्क्वायर आया है उसको एफ वाली वैल्यू से मल्टीप्लाई कराएंगे, और वो कैसे, 5.38 को 7 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारे पास आएगा thirty seven point six six और ऐसे ही वन पॉइंट सेवन फोर को एट से मल्टीप्लाई कराएंगे तो ये हमारे पास आएगा थर्टीन पॉइंट नाइन टू और ऐसे ही ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो को टेन से मल्टीप्लाई कराएंगे तो ये हमारे पास आएगा वन और ऐसे ही ज़ीरो पॉइंट फोर सिक्स को मल्टीप्लाई कराएंगे हम ट्वेल्व से तो ये हमारे पास आएगा फाइव पॉइंट फाइव टू और ऐसे ही टू पॉइंट एट टू को हम फोर से मल्टीप्लाई कराएंगे तो ये हमारे पास आएगा इलेवन पॉइंट टू एट और ऐसे ही सेवन पॉइंट वन एट को थ्री से मल्टीप्लाई कराएंगे तो ये हमारे पास आएगा ट्वेंटी वन पॉइंट फाइव फोर और ऐसे ही थर्टीन पॉइंट फाइव फोर को टू से मल्टीप्लाई कराएंगे तो ये हमारे पास आएगा ट्वेंटी सेवन पॉइंट ज़ीरो एट। तो अब हम स्टैंडर्ड डेविएशन को निकाल सकते हैं और वो कैसे निकालेंगे, हमें इसका समीशन करना पड़ेगा। इसका समीशन जो आएगा, समीशन का मतलब होता है कि सबका जोड़, तो इन सबको जोड़ने पे जो हमारे पास आएगा वो है वन वन एट मीन्स एक सौ अट्ठारह। तो अब हम स्टैंडर्ड डेविएशन को निकाल सकते हैं। इस फॉर्मूले में वैल्यूज़ रखेंगे और स्टैंडर्ड डेविएशन निकालेंगे। तो sigma equal to summation F और उसके साथ मल्टीप्लाई हो रही है एक्स माइनस एक्स बार का होल स्क्वायर, तो इसकी वैल्यू हम यहाँ पे रख देंगे। तो इसकी वैल्यू कितनी है, वन हंड्रेड एटीन मीन्स एक सौ अट्ठारह अपॉन में एन है। जो एन होता है वो हमारा समीशन एफ होता है, तो ये कितना है फोर्टी सिक्स, तो अपॉन में फोर्टी सिक्स। तो इसको सॉल्व करने के बाद जो हमारे पास आंसर आएगा वो आएगा टू पॉइंट फाइव सिक्स और उसका अनरूट। तो हम इसके रूट को कैसे खोलेंगे ये भी आपको बता देता हूँ। तो इस वैल्यू का हम अनरूट कैसे खोलेंगे, इसके लिए एक फॉर्मूला है और वह फॉर्मूला है under root x plus minus y, और इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो ये हमारे पास आएगा under root x plus minus y upon two under root x. तो जो हमारे पास x है, x वो हमें ऐसा रखना है जिसका अंडर रूट आसानी से खुल जाता हो, या तो हम उसमें से किसी को घटाएंगे या किसी को जोड़ेंगे। तो जैसे दो पॉइंट फाइव सिक्स है, इसका अंडर रूट खोलने के लिए हम क्या करेंगे, हम इसके आसपास वाली संख्या देखेंगे जिसका अंडर रूट आसानी से खुल जाता हो। तो तीन को देखेंगे हम तो वो नहीं खुलेगा, चार को देखेंगे तो उसका अंडर रूट खुल सकता है किससे, दो से। तो हम क्या करेंगे, चार में से वन पॉइंट फोर फोर घटा देंगे। तो इसको सॉल्व करेंगे हम, तो यहाँ पे लिखेंगे हम अंडर रूट के अंदर चार और माइनस करेंगे, प्लस माइनस की जगह माइनस, और इसमें से वन पॉइंट फोर फोर घटा देंगे तो ये हमारे पास आएगा एक्स हमने कितना लिया है चार, तो अंडर रूट के अंदर चार और प्लस माइनस की जगह माइनस, और चार में से हम दो पॉइंट पाँच छः घटा देंगे तो ये हमारे पास आएगा one point four four upon two और एक्स कितना लिया है हमने चार। तो ऐसे ही इसका अंडर रूट खोलेंगे तो ये किससे खुलता है दो से, minus one point four four upon two और अंडर रूट चार किससे खुलेगा दो से। तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा दो minus one point four four upon four. तो चार की दो से मल्टीप्लाई कराएंगे तो ये हमारे पास आएगा आठ माइनस एक पॉइंट चार चार और सबके बटे में चार। तो आठ में से वन पॉइंट फोर फोर घटाने पे हमारे पास आएगा सिक्स पॉइंट फाइव सिक्स और उसके अपॉन में फोर। तो इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आएगा वन पॉइंट सिक्स फोर। मीन्स जो हमारी स्टैंडर्ड डेविएशन आई है वो हमारा वन पॉइंट सिक्स फोर है। तो अब हम Coefficient Of Standard Deviation निकालेंगे, तो उसके लिए अलग फॉर्मूला है और वो फॉर्मूला क्या है वो देख लेते हैं हम। तो इसको निकालने का फॉर्मूला है sigma upon X bar. Sigma क्या है, जो हमारे पास स्टैंडर्ड डेविएशन आई है वो कितनी है one point six four upon X bar कितना आया था हमारा, एक्स बार का मतलब है कि जो मीन आया था हमारे पास वो था फाइव पॉइंट थ्री टू। तो इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आएगा zero point three zero. Means जो हमारा Coefficient Of Standard Deviation आया है वो है ज़ीरो पॉइंट थ्री ज़ीरो। तो इस तरीके से हम डिस्क्रीट सीरीज से स्टैंडर्ड डेविएशन और Coefficient Of Standard Deviation निकाल सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताना। और आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे कि आपको हमारी वीडियोज़ मिलती रहे। Thank you for watching.